Each of the following relation are function, give the reason if it is the function then determine the domain and range. देखिएगा कि हमें ये बताना कि इनमें से कौन सा तो फंक्शन है, कौन सा फंक्शन नहीं है। तो उनमें यदि फंक्शन है तो हमें उसको बताना है भाई इसका डोमेन क्या है, इसका रेंज क्या है, ये सब, ठीक है। तो देखिएगा कि पहला, तो पहले में देखते हैं भाई, यहाँ से देखते हैं, देखिएगा कि टू, यहाँ से देखो भाई, यहाँ से देखते हैं आपको मिल जाएगा कि टू फाइव एट है ना, two five eight one eleven four one. यहाँ से देखने पे हमें मिल रहा है कि देखिएगा कोई भी अपने पास देखिएगा कि टू है, ठीक है, कि यहाँ पे सारे जो एलिमेंट्स हैं देखो टू है, फाइव है, एट है, इलेवन है, फोर्टीन है, सेवनटीन है, ये सब क्या डोमेन है इस relation के, जो भी हमें relation दिया हुआ है उस relation के डोमेन। और ये सारे जो डोमेन्स है वो अपने क्या ले रहे हैं, कौन कितनी इमेज ले रहे हैं, ओनली वन इमेज ही ले रहे हैं, ओनली वन, यानी एक से ज़्यादा किसी में भी इमेज नहीं है, यानी टू का इमेज ओनली वन है, टू का इमेज कोई और एलिमेंट भी नहीं है कि टू का कहीं पे ये तो नहीं है ना कि क्या यहाँ पे सेवनटीन थोड़ी ना आ रहा है, नहीं आ रहा। इसका देखिएगा कि क्या डायग्राम है वो देख लीजिएगा कि यहाँ से यदि हम फर्स्ट क्वेश्चन के लिए जाते हैं, देखिए फर्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, ठीक है, फर्स्ट क्वेश्चन के लिए देखिएगा कि क्या है। तो फर्स्ट क्वेश्चन में यदि हम डायग्राम की हेल्प लेते हैं, भाई डायग्राम कैसे बनता है इसका देखिएगा, यहाँ से आपको एक relation दिया होगा, लेट कर लो कोई ए सेट है कोई बी सेट है। यहाँ पे देखो कि भाई टू किसके ऊपर मैप हो रहा है, टू मैप हो रहा है वन पे, फिर देखो भाई फाइव किसके ऊपर हो रहा है, वन पे मैप हो रहा है, और फिर देखो भाई एट किसके ऊपर मैप हो रहा है, फिर आप देखो इलेवन, फिर आप देखो फोर्टीन, फिर आप देखो सेवनटीन, ठीक है, ये यहाँ पे देख लिया आपने। फिर यहाँ से देखने के बाद देखो टू इसके ऊपर मैप हो रहा है, फिर फाइव इसके ऊपर मैप हो रहा है, इसके ऊपर मैप हो रहा है, ये इसके ऊपर, ये यहाँ पे ही हो रहा है सब, ये सेवनटीन। तो ये देखिएगा कि सारे एलिमेंट हैं वो देखिएगा कि क्या एक ही क्या ले रहे हैं, इमेज ले रहे हैं, यानी कि ये बड़ी बात है, कोई भी इसमें से दो एलिमेंट यानी ऐसे नहीं है कि जो यानी दो यानी कि एक एलिमेंट भी ऐसा नहीं है कि जो क्या ले रहे हैं, दो अलग अलग इमेज ले रहे हो, ठीक है। इसका मतलब has only one image. So ये क्या हुआ, एक फंक्शन हुआ, फंक्शन है, समझ में आया फंक्शन कैसे हुआ। तो देखते हैं भाई, फंक पहला है वो फंक्शन है भाई, द फर्स्ट, यहाँ से जो फर्स्ट relation है, फर्स्ट relation इज फंक्शन। भाई फंक्शन है, फंक्शन है तो क्यों है, देखिएगा कि because देखिएगा कि यहाँ पे टू फाइव एट और इलेवन फोर्टीन एंड यहाँ पे कितना सेवनटीन आर, ये क्या है, domain of, domain of given relation, ठीक है, गिवन relation की क्या है, डोमेन है। तो ये क्या कर रहे हैं, विच जो कि क्या है, विच आर, विच जो कि क्या करते हैं, which take only one image, जो कि क्या कर रहे हैं, जो कि ओनली एक ही क्या ले रहे हैं, ओनली वन इमेज ले रहे हैं बस, only one, only one image in codomain, ठीक है, जो कि कोडोमेन के अंदर क्या ले रहे हैं, एक ही इमेज ले रहे हैं। So this relation is function, ठीक है, ये फंक्शन है अपने पास। यहाँ तक क्लियर। अब सेकंड में चलते हैं भाई। सेकंड में देखिएगा कि यहाँ पे देखो फोर है, टू है, फोर है, सिक्स है, एट है, टेन है, ट्वेल्व है और फोर्टीन है। यहाँ पे कोई भी एक ऐसा एलिमेंट हमें डोमेन में नहीं मिला जिस जो कि क्या ले रहा है, दो अलग अलग क्या ले रहा हो, इमेज ले रहा हो, नहीं मिल रहा भाई। कोई भी देख लो, चाहे किसी को भी उठा लो आप, ठीक है। तो इसका देखिए सेकंड का यहीं पे देख लेते हैं भाई। ये सेकंड का यदि आप डायग्राम बनाना चाहो तो क्या बना सकते हो कि मैं सेकंड का कहाँ पे बनाऊँ डायग्राम, यहाँ पे बना देता हूँ यार, कोई दिक्कत तो नहीं होगी ना किसी को। तो यहाँ से यदि आपको एक relation है भाई ए टू, यहाँ पे ए टू बी पे, तो यहाँ से देखो एक relation में यहाँ से ऐसे बना रहा हूँ, बना रहा हूँ भाई, ठीक है। यहाँ से देखिएगा तो यहाँ पे आपके लिए देखो, नहीं यहाँ पे जगह कम रहेगी भाई, यहीं पे आ जाओ भाई, सेकंड के लिए यहीं पे आ जाओ। तो यहाँ से देखो आपको एक relation है भाई ए टू बी, और यहाँ से क्या आएगा एक ये, ठीक है। यहाँ से अब देखो टू, टू है, यहाँ पे देखो डोमेन में कौन कौन से, टू है, फोर है, सिक्स है, एट है, टेन है, ट्वेल्व है, फोर्टीन, एट है, टेन है, ट्वेल्व है और फोर्टीन है, ठीक है।
यहाँ पे फोर्टीन है। यहाँ तक आई इस बात समझ में। अब देखो कि ये मैप कहाँ पे कर रहा है, ये देखिए आप, तो ये one two three four five six seven तक कर रहा है। तो यहाँ पे one two three four five और सिक्स और सेवन यहाँ तक कर रहा है। अब देखो इसकी मैप कराओ, टू है वो मैप कर रहा है वन पे, ये इसके ऊपर कर रहा है, ये सिक्स कर रहा है थ्री पे, एट कर रहा है फोर पे, ये कर रहा है टेन कर रहा है फाइव पे, ये कर रहा है इसके ऊपर। तो यहाँ पे कहीं पे देखो हर एलिमेंट अपनी एक यूनिक इमेज के साथ जुड़ा हुआ है, यानी एक ही इमेज ले रहा है। यूनिक का मतलब वो एक ही इमेज ले, ठीक है। ये नहीं है कि जो इमेज है वो कोई और नहीं ले सकता, वो इमेज ले सकता है, बस जो एलिमेंट ले रहा है वो एक ही इमेज लेना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे देखेंगे तो हर एक एलिमेंट जो भी डोमेन का वो क्या ले रहा है, एक ही इमेज ले रहा है, सही है। तो इसका मतलब तो देखिएगा कि सिंस यहाँ पे देखो कि यहाँ पे सेकेंड वाले में देखो भाई, यहाँ पे क्या है, two two four six eight ten twelve and fourteen are domain domain elements, यानी कि डोमेन एलिमेंट्स हैं ऑफ गिवन relation, ठीक है। जो कि क्या कर रहे हैं, विच, जो कि लेते हैं, क्या लेते हैं भाई, विच टेक विच टेक, वो अपने पास क्या लेते हैं, एक यूनिक लेते हैं भाई, विच टेक है ओनली वन इमेज, ठीक है, जिसके पास क्या होगी, एक ही इमेज होगी, ठीक है। तो then so this relation is function, ठीक है। तो ये जो अपना सेकंड वाला होगा वो भी एक फंक्शन होगा। और इसमें देखो हमने क्या नहीं लिखा, एक तो रेंज नहीं लिखी इसकी भाई, एक तो इसका डोमेन लिखो पहले तो, ठीक है। डोमेन क्या होगा इस सेट में, जो भी यहाँ पे जो भी देखो ये सारे के सारे एलिमेंट डोमेन के हैं, क्योंकि ये एक रिले फंक्शन है। फंक्शन हुआ तो टू हुआ, फाइव हुआ, एट हुआ, और यहाँ पे इलेवन हुआ, फोर्टीन हुआ, ये तो ये इसकी डोमेन आई। फिर इसका रेंज देखिएगा, रेंज तो ओनली सिंगलटन ही है इसकी, ठीक है। इसी में देखो सेकंड में, सेकंड में देखोगे तो आपके लिए देखो डोमेन तो क्या है, डोमेन आपके लिए भाई two four six eight ये तो ये आया यहाँ पे, ठीक है। तो ये इसके डोमेन एलिमेंट हुए, ये इधर वाले क्या हो गए, सारे के सारे मैप हो रहे हैं क्रॉसपॉन्डिंग टू डोमेन एलिमेंट। तो रेंज क्या हुआ भाई, रेंज पूरा हो गया इसका वन और टू एंड थ्री फोर और फाइव सिक्स फोर, ये ये आ गया इसका। यहाँ पे आएगा सेवन एलिमेंट, ये तो यहाँ पे डोमेन और रेंज आ गया। देखो थर्ड वाले में, अब आपको देखिए थर्ड वाले का जैसे आप डायग्राम बना लोगे ना, हर चीज़ की देखिए डायग्राम बनाना बहुत ही ज़रूरी है relation में, क्योंकि relation ऐसे समझ में ही नहीं आएगा आपको कि भाई relation में है क्या, हो क्या रहा है। आई बात समझ में? तो यहाँ से देखिएगा कि relation में वन वन फाइव, देखिएगा इधर वन वन और टू, तो यहाँ से देखो कि यहाँ पे एक तो वन है, एक टू है, फिर एक है थ्री और एक है फाइव। तो यहाँ से देखो तो आपको देखिएगा कि वन थ्री फाइव, तो वन है वो क्या कर रहा है, एक तो वन है वो एक तो थ्री पे मैप कर रहा है, एक फाइव पे मैप कर रहा है, और टू है वो फाइव पे मैप कर रहा है। यही बात है यहाँ पे, टू है फाइव पे, वन भी फाइव पे, वन थ्री पे भी है, यही बात है। वन है वो थ्री और फाइव। अब यहाँ पे देखो एक एलिमेंट ऐसा मिल गया जिसके पास क्या नहीं है, यूनिक इमेज नहीं है, ओनली एक इमेज नहीं है, क्या नहीं है, एक ही होनी चाहिए। बट इसके पास देखो कितनी इमेज है, दो इमेज आ गई, मोर देन वन, इसका मतलब ये फंक्शन नहीं है। ये बात आपको ध्यान में रखनी है बस। यहाँ पे क्या आई देखो, ये आया पार्टी, यानी कि ये फंक्शन अच्छा होता कब होता, जब ये व्यक्ति आता, इसको प्लेट मिली, ये क्या किया इसने प्लेट तो ले ली, लेकिन ये तो देखो कि दोनों हाथों से खाने लग गया, यानी बहुत ही गंदे तरीके से डर्टी मैनर से खाने लगा। इसका मतलब फंक्शन अच्छा नहीं हुआ। बाहर आके बोला ये व्यक्ति फंक्शन अच्छा नहीं हुआ क्योंकि वहाँ पे बहुत ही बहुत गंदे तरीके से खाना खा रहे थे लोग, इसलिए फंक्शन नहीं है, इसका मतलब ये। अब यहाँ पे देखो कि हर एक व्यक्ति आया, हर एक व्यक्ति को प्लेट मिली और हर व्यक्ति क्या हुआ, खाना खाया, अच्छी तरीके से खाया, ठीक है। तो हर व्यक्ति ने क्या बोला, फंक्शन अच्छा है, इसका मतलब फंक्शन वहाँ पे मौजूद है, ठीक है। इसी प्रकार यदि यदि हम अपनी कॉमेडी वे में जानना चाहेंगे तो क्या होगा, यहाँ पे क्या है, सभी व्यक्ति हैं, अब ये क्या हुआ, एक ही प्लेट में खाएंगे, कैसे खाएंगे भाई, ये सब भाई हैं, ठीक है, एक दूसरे के रिलेटिव है तो खा सकते हैं एक ही थाली में, ठीक है। तो इसका मतलब यानी कुछ नहीं है, किसी को कुछ प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि ये सब भाई हैं, तो भाइयों को क्या प्रॉब्लम होगी, इसका मतलब फंक्शन अच्छा है, यानी कि ये एक ही जगह के व्यक्ति हैं तो सब ये बोलेंगे कि फंक्शन अच्छा है। तो इस प्रकार से हम ये भी बोल सकते हैं कि फंक्शन कैसे है, यानी कि कॉमेडी वे में कैसे है, कि फंक्शन का मतलब कोई भी कार्यक्रम अच्छा कब होगा, जब सब कुछ, सबको खाना मिले, सबको अच्छा लगे, यही है। तो यहाँ से देखो कि वन और टू, तो यहाँ पे देखने पे देखिएगा कि यहाँ पे क्या है, सिंस यहाँ पे वन है, सिंस देखो since one is, one is domain element of given, given relation, देखिएगा कि विच, विच टेक, जो कि क्या कर रहा है, एक इमेज है, यानी कि यहाँ पे देखो ये डोमेन का एलिमेंट है which takes more than, more than one image in codomain, ठीक है, यानी कि कोडोमेन में एक से ज्यादा क्या ले रहा है, ये क्या ले रहा है, इमेजेस ले रहा है वन, इसलिए so, so this relation is not a function, ये फंक्शन नहीं है यहाँ पे।